बीस पैसे का कोई सामान है तो सैतालीस पीस का कितना पैसा हुआ? जी हाँ फ्रेंड्स, हम लोग मार्केट में अक्सर जाते हैं, अगर पैसे में कोई सामान का रेट बताया गया और हमें कुछ पीस का निकालना है तो इसके लिए हमें क्या करना होगा? तो यहाँ पर रुपए में जब होता है तब तो हम आसानी से गुणा कर लेते हैं, कैलकुलेटर में भी फटाफट कर लेते हैं, लेकिन अगर ये पैसे में होता है तो वहाँ पर हमें समस्या होती है, प्रॉब्लम होती है। तो देखिए, हमें बचपन में ही सिखाया जाता है रुपए और पैसे का हिसाब। तो यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना होता है, यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ ये ध्यान रखना है कि रुपए और पैसे के बीच में हमें दशमलव लगाना है। क्या लगाना है? दशमलव लगाना है, पॉइंट लगा करके तब अपनी कैलकुलेशन करनी है। तो देखिए, यहाँ पर अगर हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहें और यहाँ पर अगर हम दाम निकालना चाहें तो दाम के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक पीस का जो मूल्य है, यहाँ पर एक पीस का मूल्य यहाँ पर हो जाएगा और यहाँ पर हमें गुणा करना होगा जितने पीस रहेंगी, टोटल पीस का क्या करना पड़ेगा, गुणा, यानी टोटल संख्या का हमें गुणा करना पड़ेगा मूल्य में। अब यहाँ पर देखिए, अगर हमें इसको सॉल्व करना है तो देखिए 20 पैसे का कोई सामान है। अब बताइए 20 पैसे, इसमें तो रुपए भी नहीं है। अगर रुपए पैसे, जैसे मैं आपके सामने लिखूं दो रुपए पचास पैसे या ढाई रुपए अगर हमें लिखना है तो ढाई रुपए हम कैसे लिखेंगे? तो आपको पता है दो रुपए और पचास पैसे को ढाई रुपए कहते हैं। अगर डेढ़ रुपए लिखना है, डेढ़ रुपए कैसे लिखेंगे आप? एक रुपए और पचास पैसे को आप क्या कहते हैं, डेढ़ रुपए कहते हैं। साढ़े तीन रुपए लिखना है, साढ़े पांच रुपए लिखना है, क्या करिएगा आप, क्या करेंगे, पांच रुपए पचास पैसे को साढ़े पांच बोला जाता है। लेकिन यहां पर क्या है, यहां पर तो केवल बीस पैसे हैं, तो इसको हमें लिखने के लिए हमें आगे दशमलव के नहीं, दशमलव के सिर्फ पीछे लिखना पड़ेगा। तो बीस पैसे ये हमारे हो गए, ठीक है। तो कैलकुलेटर में जब हम एंट्री करेंगे तो यहाँ दशमलव बीस करेंगे या जीरो पॉइंट भी हम कर सकते हैं। जीरो का कोई मतलब नहीं है, आप केवल इतना भी करेंगे तो भी आपको आंसर मिलेगा, रिजल्ट मिलेगा। अब टोटल पीस है सैंतालीस, कितना पीस है, सैंतालीस। तो सैंतालीस पीस है तो यहां पर क्या करेंगे, यहां पर हम 0.20 में हम सैंतालीस का गुणा कर देंगे। तो चलिए हम गुणा कर दे रहे हैं, यहाँ पर दशमलव बीस है, जीरो जीरो दो, यहाँ कुछ नहीं, दो सते चौदह और दो चौक आठ और एक नौ, नौ चार जीरो और दो अंक पर यहाँ पर दशमलव, मतलब कितने हो जाएंगे, नौ रुपये चालीस पैसे। कितने हो जाएंगे, नौ रुपये चालीस पैसे हो जाएंगे हमारे टोटल सैतालीस पीस अगर हमें सामान लेना है तो।
चलिए एक आक और क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन मान लीजिए एक पीस का जो मूल्य है, एक पीस का मूल्य है दो रुपये पंद्रह पैसे। कितने? दो रुपये पंद्रह पैसे। और ऐसे ही हमें अस्सी पीस का मूल्य निकालना है। इसको सॉल्व करने के लिए हमें दाम निकालने के लिए क्या करना होगा, एक पीस का मूल्य लिखना होगा। तो एक पीस का मूल्य कितना है, दो रुपये पंद्रह पैसे। तो दो आगे हो जाएगा दशमलव के और पैसे पीछे हो जाएगा। इसमें हम अस्सी का गुणा कर देंगे। जैसे हम कैलकुलेटर में एंट्री करेंगे, चाहे ये और चाहे ये, हमें फटाफट इसका जो आंसर जो भी गुणा करने पर आएगा। तो चलिए हम लोग गुणा कर लेते हैं। जीरो को हम यहाँ नोट कर लेते हैं। आठ पंजे चालीस हासिल लगा चार, आठ एक का आठ, चार बारह हासिल लगा एक, आठ दूनी सोलह और एक सत्रह, दो अंक पर दशमलव। तो कितने हो जाएंगे, एक सौ बहत्तर रुपए हो जाएंगे। तो इस तरह से अगर रुपए पैसे वाला हिसाब है फ्रेंड्स, तो दशमलव का हमें खास ध्यान रखना पड़ेगा और हम पैसे को लिखने के लिए आगे दशमलव लगा के तब उसको लिखेंगे और फिर हम, हम अपना कैलकुलेशन करेंगे तो हमें आसानी से हमारा वैल्यू, हमारा दाम हमको मिल जाएगा।